अगर फ्रेंड्स आपके पास इन्फिनिक्स का स्मार्ट 7 है तो फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर मैं आज आपको बताऊंगा इस फोन के टॉप 10 मोस्ट पॉपुलर फीचरों के बारे में, जिनके बारे में आपको जरूर से पता होना चाहिए। तो अगर आप जानना चाहते हो उन फीचरों के बारे में तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे आपको वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। इस फोन में फ्रेंड्स आप चार अलग अलग तरीके से स्क्रीनशॉट को भी ले सकते हैं। तो स्क्रीनशॉट लेने के लिए फोन का वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन एक साथ प्रेस करेंगे तो स्क्रीनशॉट मिल जाएगा। थ्री फिंगर से डाउन करने पर भी आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को ले सकते हैं। इस फोन में आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट बना सकते हैं। तो लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेने के जाइए लॉन्ग स्क्रीनशॉट एरिया में, वहां जाके एक नॉर्मल स्क्रीनशॉट आपको क्लिक करना है। इस आइकन पर क्लिक करके आप इसको लॉन्ग कर सकते हैं कुछ इस तरह से स्क्रॉल करा के। जितना लॉन्ग करना है यहाँ क्लिक करा के आप इसको लॉन्ग करके यहाँ फिनिश स्क्रीनशॉट पर क्लिक करिए और यहाँ क्लिक कर लीजिए। ये आपका लॉन्ग स्क्रीनशॉट इस तरह से मिल जाएगा। आपको कंट्रोल पैनल में भी स्क्रीनशॉट दिखेगा, यहाँ क्लिक करके भी आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को ले पाओगे। इस फोन में बहुत सारे जेस्चर आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन से उनको कंट्रोल कर सकते हैं। आप यहाँ पे जैसे कि मैंने यहाँ पे लगा रखा है यूट्यूब में, इस तरह से क्लिक करके यूट्यूब को ओपन कर सकता हूँ। स्लाइड आप अपने ऐप्स को ओपन कर सकते हैं। यहाँ आपको बहुत सारे जेस्चर मिलेंगे। इस तरह से क्लिक करने पर आप दूसरे ऐप्स को ऐड कर सकते हो। टू फिंगर्स अपने हाइड ऐप्स लगा सकते हैं। कोई भी चीज आप यहाँ पे अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। ये बहुत ही अमेजिंग फीचर इस फोन के अंदर आपको मिल जाएगा। तो इनको सेट करने के लिए स्क्रीन पर टैप एंड होल्ड करना है आपको, और टैप एंड होल्ड करने पे मेन्यू पे क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको जेस्चर सेटिंग दिखेगी, यहाँ क्लिक कर लेना है। अब यहाँ आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसकी स्लाइड अप पे आपका सिलेक्टेड है, यहाँ पे ऑल ऐप्स, इसको आप रिप्लेस करके यहाँ से जो भी लिस्ट आपको देखने को मिल रही है उनमें से कुछ भी लगा सकते हैं। इसके बाद स्लाइड डाउन पर आपका इस समय क्विक सर्च सेलेक्टेड है। अब यहाँ पे किसी भी ऐप्स को आप लगा सकते हो या फिर जो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है लिस्ट में यहाँ से भी सेट कर सकते हो। अब चलिए आपको ऐप लगा के यहाँ पे दिखाते हैं किस तरह से काम करेगा। तो यहाँ स्टार्ट ऐप पर आपको पहले क्लिक करना है। अब यहाँ से कोई भी ऐप्स इस तरह से सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करके आपको ओके करना होगा। अब जब आप स्लाइड डाउन करेंगे तो जो भी ऐप्स आपने सेलेक्ट किया था वो आपका ओपन हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे मैंने क्रोम को सेलेक्ट किया, ये डायरेक्टली ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आप जो भी जेस्चर को लगाना चाहते हैं यहाँ पे लगा सकते हैं। तो इस तरह से मैंने यूट्यूब को सेट किया, तो इस तरह से यूट्यूब ओपन कर सकते हैं। स्लाइड डाउन से मैंने अभी क्रोम ब्राउजर के लिए सेलेक्ट किया तो डाउन करने पर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर सकते हैं। तो बहुत सारे जेस्चर ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे आपको, जो कि आप यहाँ आने पर इनको ऐड कर सकते हैं। अब जैसे कि आपको पिंच इन पे कुछ ऐप्स अपना फेवरेट लगाना है तो यहाँ पे पिंच आउट देखने को मिलेगा आपको, यहाँ क्लिक करना है, स्टार्ट ऐप पर जाना है, किसी भी फेवरेट ऐप्स को यहाँ पर आके आप सेलेक्ट कर लीजिए। अब जैसे कि मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है अपना ये प्ले स्टोर, प्ले स्टोर को सेलेक्ट करके मैं ओके करूंगा। अब स्क्रीन पर आने पर मैं पिंच आउट करूंगा टू फिंगर से, तो मेरा प्ले स्टोर डायरेक्टली इस तरह से ओपन हो जाएगा। तो डायरेक्टली इस तरह से किसी भी ऐप्स को बहुत फास्ट आप यहाँ पे ओपन करा सकते हैं इन जेस्चर की मदद से। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको साइड फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है। इस फिंगरप्रिंट की मदद से आप कॉल को आंसर कर सकते हो, अलार्म को बंद कर सकते हो। ये सब फिर से आपको इस फोन में ऑन करने होंगे। तो इसको ऑन करने के लिए आपको जाना है फोन की सेटिंग में, यहाँ से जाके स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको सिक्योरिटी ऑप्शन पर क्लिक करना है। जिसके बाद आपको फिर से स्क्रॉल करना है और यहाँ फिंगरप्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जिसके बाद आपका जो भी स्क्रीन लॉक है वो यहाँ पे डाल दीजिए। इसके बाद स्क्रॉल करने पे आपको जो एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ इस पर आप क्लिक कीजिए। जैसे इस पर क्लिक करेंगे एक्सेप्ट कॉल का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो इसको ऑन करने पर आप कॉल को आंसर करेंगे तो फिंगरप्रिंट को टच करा लीजिए, कॉल आपकी आंसर हो जाएगी। इसी तरीके से आप अलार्म को भी फिंगरप्रिंट की मदद से बंद करा सकते हैं। आपको ये फीचर ऑन करना है, फिंगरप्रिंट को टच कर देंगे, अलार्म भी आपका डिसमिस हो जाता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको फिंगरप्रिंट के भी ये ऑप्शन मिल जाएंगे इस फोन के अंदर। इस फोन में फ्रेंड्स आपको स्मार्ट पैनल देखने को मिलता है। इसका यूज करने के लिए इस तरह से आपको प्रेस करना होगा तो यहाँ पे आपका ये स्मार्ट पैनल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे कंट्रोल मिल जाते हैं आपको, जैसे कि आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, स्क्रीन को ट्रांसलेट कर, कर सकते हैं, लॉक कर सकते हैं स्क्रीन को। और यहाँ पे आपको मोर कंट्रोल में यहाँ पे आपके फेवरेट ऐप्स भी देखने को मिल जाते हैं। तो फेवरेट ऐप्स अपने हिसाब से भी आप सेट कर सकते हो। इसके लिए आप पेंसिल आइकन पर पहले क्लिक कीजिए। यहाँ आपको कंट्रोलर देखने को मिलेंगे जो कोई एआई टूल है, तो यहाँ से आप इनको रिमूव कर सकते हो, किसी भी और ऐप ऐप को ऐड कर सकते हो यहाँ पे। इसके बाद बी लाइन पे क्लिक करके अपने फेवरेट ऐप्स को आप सेट कर सकते हो। तो जो भी आपका फेवरेट ऐप्स रहता हो जिसका आप ज़्यादा यूज़ करते हैं तो यहाँ पे आप उसको ऐड कर सकते हैं। पहले यहाँ से इनको रिमूव कर लीजिए जो भी आपका नहीं है, और जो भी फेवरेट ऐप्स है जिसका आप यूज़ करना चाहते हो उस पर इस तरह से आपको क्लिक करना होगा, तो आपका वो इस साइड ऐड हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐड का ऑप्शन मिलेगा, मतलब किसी भी ऐप्स को आप ऐड कर सकते हो। तो यहाँ क्लिक कर लीजिए, आपका वो ऐड हो जाएगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ये स्मार्ट पैनल में ऑप्शन मिल जाते हैं। तो यहाँ से अब आप उनको इस तरह से कंट्रोल कर सकते हो बहुत आसानी से। किसी भी ऐप्स के अंदर होंगे तब भी आप स्मार्ट पैनल को ओपन करा के किसी भी ऐप्स को डायरेक्टली ओपन कर पाओगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप विदाउट स्क्रीन को टच कराए कॉल को आंसर कर सकते हो, विदाउट अपने फिंगरप्रिंट को टच कराए। तो इस फीचर को ऑन करने के लिए आपको फोन की सेटिंग में जाना है। फोन की सेटिंग में जाकर स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा स्पेशल फंक्शन, इस पर क्लिक कीजिए। स्क्रॉल डाउन करने पे एक्शन एंड जेस्चर पर क्लिक कीजिए, जिसके बाद राइज टू ईयर पर क्लिक करना है और इस फीचर को ऑन करना है। अब आपके फोन पर कोई भी कॉल्स वगैरह आती है, आप उसको आंसर करना चाहते हो तो स्क्रीन को टच मत कीजिए, डायरेक्ट रिंग होते हुए फोन को कान की ओर ले जाइए, ऑटोमेटिकली कॉल आपकी आंसर हो जाएगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स इस फीचर को आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा वापस आने पर आपको कुछ और भी ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि टैपिंग बैक। इस फीचर को जब आप ऑन कर देंगे तो आप स्क्रीन को डबल टैप करके इस तरह से लॉक कर सकते हैं और डबल टैप करके ही स्क्रीन को आप ऑन कर सकते हैं। तो ये एक यूनिक फीचर हो जाता है अगर आप विदाउट पावर बटन को प्रेस करके स्क्रीन को ऑन करना चाहते हैं तब। इसके अलावा और भी ऐसे फीचर आपको यहाँ मिल जाते हैं। तो एक स्टेप वापस आने पर आपको म्यूजिक जेस्चर देखने को मिलेगा। यहाँ क्लिक करने पर आप इस फीचर को ऑन कीजिए और आप लॉक स्क्रीन में फिर गाने को बहुत आसानी से प्ले कर सकते हो। इसके साथ साथ प्ले करने के साथ नेक्स्ट भी कर सकते हो। गानों को प्ले करने के लिए आपको वन फिंगर से डाउन करना है, आपके गाने प्ले हो जाएंगे। अगर आप गाने को स्टॉप करना चाहते हो तो वन फिंगर से आप कीजिए, आपका गाना स्टॉप हो जाएगा। गाने को नेक्स्ट करना है, इस तरह से क्लिक कीजिए, गाना नेक्स्ट हो जाएगा। तो ये सब ऑप्शन आपको इस फोन के अंदर म्यूजिक कंट्रोल से रिलेटेड देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप यहाँ से ऑन करके इसका यूज कर सकते हैं। एक स्टेप वापस आने पे आपको स्क्रीनशॉट का एक ऑप्शन मिलेगा, जो कि आपको यहाँ से ऑन करना है। तो अब आप इस फोन में थ्री फिंगर से डाउन करने पे स्क्रीनशॉट को ले पाओगे। एक स्टेप फिर से वापस आइए, स्मार्ट स्क्रीन ऑन का एक ऑप्शन मिलेगा। जब आप इस फीचर को ऑन कर लेंगे तो आपकी स्क्रीन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी जैसे आप अपने फोन को पिकअप करेंगे। जैसे कि फोन इस समय टेबल पर है, अब मैं इसे पिकअप करूंगा, ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाएगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स इस फीचर का आप यहाँ से भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे काफी यूनिक फीचर आपको मिल जाते हैं। तो एक स्टेप फिर से वापस आ जाएंगे, यहाँ पे आपको फ्लैश फॉर कॉल का ऑप्शन मिलेगा, जिसको ऑन करने पर आपके फोन पर कोई भी कॉल्स वगैरह आएगी तो आप अपनी नोटिफिकेशन बार में अपनी फ्लैश लाइट को देख पाएंगे, मतलब फ्लैश लाइट आपकी यहाँ पे ऑन हो जाएगी। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको थेफ्ट अलर्ट का एक अमेजिंग फीचर मिल जाता है जिसका आपको जरूर से यूज करना चाहिए। यूज क्या है उसका चलिए बताते हैं। आपको अपना कंट्रोल पैनल ओपन करना है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा थेफ्ट अलर्ट। जब उस पर टैप एंड होल्ड करेंगे तो आप इसकी सेटिंग में आ जाते हैं। यहाँ पे इस फीचर को जब आप ऑन करते हैं तो ये आपके दो तरीके से काम करेगा। एक तो चार्जिंग पे काम करेगा। अब अपने फोन को आप चार्जिंग पे जैसे प्लग इन करेंगे तो आपका फोन चार्जर से प्लग तो हो जाएगा, जैसे आप उसको रिमूव करेंगे तो आपके फोन का एक अलार्म है वो स्टार्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। मतलब जब कभी भी फोन आप कभी चार्जिंग पे लगाएं, आप कहीं भी पार्टी वगैरह में गए हुए हैं और आप चार्जिंग पे लगा के कभी सोते हैं या फिर आप कहीं पे आराम करते हैं थोड़ा बहुत, तो आपको ये फीचर का यूज करना चाहिए। तो जैसे ही आपके फोन का चार्जर प्लग इन करेगा कोई तो ऑटोमेटिकली आपके फोन की आवाज से एक साउंड आना शुरू हो जाएगा और वो जब तक आएगा जब तक फोन की स्क्रीन को अनलॉक नहीं किया जाएगा। इसी तरीके से ईयरफोन अनप्लग इन का भी ऑप्शन रहेगा यहाँ पर, वो भी सेम इसी तरीके से काम करेगा। ईयरफोन लगी हुई होगी आपके फोन में तब तक कोई दिक्कत नहीं, जैसे ईयरफोन निकाली जाए आपके फोन से तो ऑटोमेटिकली आपका फोन आवाज करना शुरू कर देगा और आवाज जब तक रहेगी फोन के अंदर जब तक वो बोलता रहेगा फोन, जब तक फोन का स्क्रीन लॉक आप नहीं डाल देते। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको सोशल टर्बो का काफी अच्छा फीचर मिल जाता है जिसमें आप व्हाट्सएप से रिलेटेड काफी फीचर के बारे में जान सकते हैं और यूज कर सकते हैं उन फीचरों का। तो उसको यूज करने के लिए आपको पहले सेटिंग में जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है और आपको फिर से आ जाना है स्पेशल फंक्शन पर। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सोशल टर्बो, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको व्हाट्सएप से रिलेटेड काफी यूनिक फीचर मिल जाएंगे, जैसे कि वॉइस चेंजर। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको ये फीचर ऑन करना होगा। अब व्हाट्सएप पर जब कभी भी आप वॉइस कॉल करेंगे तो आप अपनी आवाज को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपनी आवाज किसी की भी लगा सकते हैं, जैसे कि आप फीमेल है तो मेल की कर सकते हैं, मेल है फीमेल कर सकते हैं। यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने खुल जाते हैं। इसके अलावा इस फोन के अंदर आप कॉल रिकॉर्ड भी कर सकते हैं व्हाट्सएप की, तो आपको यहाँ वॉइस रिकॉर्डर देखने को मिलेगा। इस फीचर को ऑन करा के आप व्हाट्सएप की सारी कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हो। तो ये एक यूनिक फीचर है जो कि इन्फिनिक्स के ही डिवाइस में आपको देखने को मिलेगा। एक स्टेप वापस आने पे आपको वीडियो ब्यूटी का एक ऑप्शन मिल जाता है। जब आप इसको ऑन कर लेंगे तो आपके फोन पर जब भी वीडियो कॉल होगी तो आपकी जो वीडियो रहेगी वो ब्यूटी होगी उधर जाएगी। तो इस तरह से इस फीचर का आप यूज कर सकते हैं, बहुत यूनिक फीचर ये होने वाला है। आपको यहाँ पीक मोड का एक ऑप्शन मिलेगा, जब आप इसको ऑन कर लेंगे तो आपके फोन पे कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आती है व्हाट्सएप वगैरह से, उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपका पीक मोड में चला जाएगा। जैसे कि आपका जो पीक मोड में जैसे कि आपका फ्लो-, फ्लोटिंग विंडो वगैरह होता है, इस तरह से आपका मैसेज आ जाएगा, आप वहीं से भी डायरेक्ट मैसेज का रिप्लाई वगैरह कर सकते हो। इसके अलावा आपको स्टिकर मेकर मिल जाता है इस फोन के अंदर, जिसमें आप अपने फेस का स्टिकर बना सकते हो। तो उसको बनाने के लिए आपको ऐड पर क्लिक करना है सिंपली, और ऐप पर क्लिक करके कोई फोटो सेलेक्ट कीजिए। फिर आप इस यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह के स्टिकर ये बन जाएंगे। फिर आप जब भी व्हाट्सएप पर चैट वगैरह करते हैं तो उन स्टिकर को सेंड वगैरह आप कर सकते हो। फ्लैश लाइट नोटिफिकेशन का ऑप्शन रहता है, इसको ऑन करने पे जब भी कोई व्हाट्सएप पे मैसेज वगैरह आता है तो आपकी फ्लैश लाइट ऑन होगी, मैसेज आएगा वैसे ही। यहाँ व्हाट्सएप स्टेटस का एक ऑप्शन रहेगा, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस फोन के अंदर ऑटोमेटिकली आपके स्टेटस डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगे। अगर इस फीचर को ऑन करना चाहते हो तो यहाँ से क्लिक कीजिए। अब आपके जो भी स्टेटस आप सेंड करेंगे वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड होकर आपकी गैलरी में आ जाएंगे, तो आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की कोई भी जरूरत नहीं रहती। इसके अलावा जो भी व्हाट्सएप का आपके डाउनलोड हो रहे हैं, जो मतलब स्टेटस आपके डाउनलोड हो रहे हैं, उनको कितने दिनों में डिलीट हो जाने चाहिए वो भी ऑप्शन सिलेक्शन मिल जाएगा। इसके लिए आप इस पर क्लिक करके आप वो सेट कर पाएंगे कितने टाइम में वो आपके डिलीट होना चाहिए। अगर चाहते हैं नहीं भी होना चाहिए तो आप नेवर पर क्लिक करके उसको भी आप सेट कर पाओगे। तो फ्रेंड्स ये कुछ यूनिक फीचर इस फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। इनका यूज करके इस फोन को और अमेजिंग तरीके से आप यूज कर पाएंगे। आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको ये वीडियो काफी अच्छी लगी होगी।